नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। एक क्वेश्चन जो कि एक हमारे व्यूअर ने डाला था, उनका क्वेश्चन ये था कि सर मैं B.Ed करूँ या BTC? फ़िलहाल वैसे तो मैं B.Ed BTC पे बहुत चर्चा ऑलरेडी कर चुका हूँ, बट एक क्वेश्चन आ चुका है तो ज़रा इस पर फिर से डिस्कशन कर लेते हैं, क्योंकि अब हम एक ऐसी जगह पे खड़े हैं। देखिए, हर टॉपिक पे हर बार बात करना क्यों ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जब हमने बात करी थी तब का सिनेरियो दूसरा था, आज हम उस चीज़ को दो चार छः या आधा साल होते हुए हम आगे निकल चुके हैं। तो अब क्या होता है, सिनेरियोज बदल जाते हैं, तो हमें बात करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो उस टॉपिक पे फिर से आज बात कर लेते हैं कि B.Ed अच्छा है या BTC. अब भाई साफ आंसर मैं एक चीज़ का देने वाला हूँ। सबसे पहले तो B.Ed या अच्छा है BTC, तो B.Ed अच्छा है, BTC अच्छा नहीं है। अब अच्छा है तो क्यों अच्छा है और अच्छा नहीं भी था तो क्यों नहीं अच्छा था। देखिए एक बात समझिए, जो B.Ed जो डिग्री ऐसी डिग्री है जो कि ना ऐसे झूल रही है, वो क्या कर रही है, वो झूल रही है। वो किस पे झूल रही है, वो इस चीज़ में झूल रही है कि वो प्राइमरी में आएगी या प्राइमरी में नहीं आएगी। अब कोई गवर्नमेंट आती है वो कहती है भाई वो वन टू फाइव के लिए है, कोई गवर्नमेंट आती है वो कहती है वन टू फाइव के लिए नहीं है। इसलिए जो B.Ed है वो थोड़ा सा क्या हो रहा है, एक पत्ते खेलने ऐसा गेम हो गया है। लाइक आपको कंफर्म है ही नहीं, श्योरिटी नहीं है कि आपका होना क्या, आप हो किस तरफ। सिक्स टू एट में तो आप मतलब कंफर्म हो कि आप सिक्स टू एट में हो, बट वन टू फाइव में हो कि नहीं हो। अब ये क्वेश्चन मैटर क्यों कर रहा है, वो मैटर इसलिए कर रहा है क्योंकि आपको भी पता है कि सिक्स टू एट की भर्तियां कितनी आती है या सिक्स टू टेंथ की भर्ती कितनी आती है, या फिर आप और ऊपर चले जाइए ट्वेल्थ तक भी भर्ती कितनी आती है। तो आप कहेंगे कि ऊँट के मुंह में जीरा। बेसिक में भर्तियां काफ़ी हद तक आती हैं। अब आप कहेंगे कि तो सर तो बेसिक ये BTC ज़्यादा अच्छा हो गया, बट फिलहाल के सिनेरियो की बात करें तो जो B.Ed है वो फिलहाल दोनों में एलिजिबल है, वन टू फाइव में भी है और सिक्स टू एट में भी है। तो B.Ed अच्छा है, क्यों? क्योंकि अगर हम वन टू फाइव की भर्ती आती है तो भी हम अलाउड है, और अगर सिक्स टू एट या उसके ऊपर की आती है तो भी हम अलाउड है। बट BTC सिर्फ वन टू फाइव में रह के ख़त्म हो जाता है। पहला सिनेरियो हो गया ये। दूसरा सिनेरियो <clears throat> देखिए, गवर्नमेंट कोई भी आए, जो मुझे लगता है वो B.Ed इतना बड़ा जो एक गुट है B.Ed का, इतना बहुत बच्चा है B.Ed का, उसको वो अब छेड़ने के मूड में नहीं होगा। क्योंकि इस देखो, जब सरकारें बदला करती थी नियम, है ना, उस वक्त आपने देखा होगा कि बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा मुद्दा कभी नहीं रहा। बट अब जो चुनाव है, जो मुद्दे हैं वो बदल रहे हैं और अब बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा मुद्दा बन के सामने आया है। तो कोई भी गवर्नमेंट जो आएगी ना, वो आप ये लिख के रख लीजिए कि अब वो इस मुद्दे पे छेड़छाड़ी करने वाली नहीं है कि वो B.Ed को हटा के एक बहुत बड़ा अपने ऊपर एक तीर ले लें। तो अब B.Ed का प्राइमरी से हटना बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि बेरोज़गारी एक ऐसा मुद्दा बन चुका है जो कि कोई छेड़ना नहीं चाहता है। तो दूसरा रीज़न मैंने ये दिया है कि अब शायद B.Ed नहीं हटेगा, इसलिए B.Ed करना ज़्यादा बेटर है, क्योंकि फिर आप इधर भी छलांग लगाओगे उधर भी छलांग लगाओगे।
थर्ड रीज़न मैं देने वाला हूँ, जो थर्ड रीज़न है वो मैं ये देने वाला हूँ, जो कि अभी आपको लगेगा कि सर आपने तो बहुत लंबा बता दिया, बट मैं हूँ इसलिए मैं बता रहा हूँ। जब आप जॉब में आ जाते हैं उसके बाद आगे बढ़ना बहुत टफ काम होता है, क्योंकि आपको पता है जॉब में आने के बाद आप रेगुलर B.Ed नहीं कर सकते, आपको किसी न किसी डिस्टेंस लर्निंग से B.Ed करना पड़ता है। और उस वक्त आपको समझ में आएगा कि B.Ed करना कितना टफ हो जाता है, क्योंकि वो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के थ्रू ही करवाते हैं। पहले एक एंट्रेंस टेस्ट होगा, ये होगा, वो होगा, तब जाके आपके उसमें एडमिशन्स होते हैं। तो that is not an easy task. Job करते करते के साथ पढ़ाई करना बिल्कुल बेकार हो जाता है, कुछ नहीं बचता। और बेसिक में आपको जानते हैं स्कूल सिटी सिटी में नहीं है ना, बहुत दूर दूर गांव में आपके स्कूल होते हैं कि आपको कम से कम तीस तीस चालीस चालीस पचास पचास सत्तर सत्तर किलोमीटर ट्रेवल करना पड़ रहा है। और आप घर लौट के आते हो ना तो आप ख़त्म हो चुके होते हो, आपके पास दम नहीं बची होती है। फिर आप सोचो कि आप B.Ed का एंट्रेंस क्लियर कर सकते हो तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते, पॉसिबल ही नहीं होता। तो आप हमेशा हायर डिग्री की तरफ जाइए। अगर आप हायर डिग्री की तरफ जाएंगे तो लोअर का काम भी हो रहा है और ऊपर बढ़ने में आपको दिक्कत नहीं है। बात आपको समझ में आई होगी। तो ये तीसरा रीज़न है। आगे का अगर हम फ्यूचर का भी देख के चलें तो आपको समझ में आएगा कि आप B.Ed अगर होते तो ज़्यादा आपके लिए अच्छा होता रादर देन BTC, क्योंकि आप BTC करके आप ख़त्म हो गए, वन टू फाइव में आप रुक जाओगे, ऊपर नहीं जा सकते अब आप। फिर अभी तो फ़िलहाल पता नहीं, लेकिन क्या पता कभी ऐसा हो कि प्रमोशन का चांसेस मिलें, आप ऊपर जान, जाने को भी मिल जाए हमारे प्राथमिक से, वैसे तो जो कि उम्मीद कम है, कम क्या मैं ना के बराबर है, बट ये एक बहुत हाइपोथेटिकल बात बता रहा हूँ। तो भी होगा कि आपके पास डिग्री कौन सी है, तो आपके पास फिर डिग्री नहीं होने वाली क्योंकि आप BTC हैं, तो आप फिर से यहाँ पे रह जाएंगे। तो आप ओवरऑल हर चीज़ की तरफ देखते हैं ना, तो आपको ये फाइंड आउट होगा कि आप B.Ed जो है वो ज़्यादा अच्छा है। पांचवा रीज़न देने वाला हूँ जिसकी तरफ लोग जल्दी जाना नहीं चाहते हैं, इसलिए इसको मैंने सबसे लास्ट में रखा हुआ है। पांचवा रीज़न ये है कि भाई साहब अगर आपकी सरकारी नौकरी नहीं लगती है फॉर एग्जांपल, तो आप क्या करेंगे, आप कोई प्राइवेट जॉब करेंगे। और एक कटु सत्य, अगर आप एक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में, चाहे वो अच्छा भी हो चाहे ख़राब भी हो, आप इंटरव्यू देने जाते हैं और अगर आपके पास BTC की डिग्री है, वो आपको रख भी लेगा। अगर मान लो आपके पास बहुत कैलिबर है और आप बहुत होशियार हो, आप बहुत अच्छा इंटरव्यू देते हो, पर जब बात सैलरी की आएगी ना भाई साहब, छः सात आठ हज़ार से ऊपर आपको वो सैलरी नहीं देने वाला। और the reason वो देगा कि भाई देखिए आपकी BTC की डिग्री है, उसके बावजूद देखिए मैं आपको रख ले रहा हूँ, वरना मुझे रखना नहीं चाहिए, तो आपका मुंह भी बंद हो जाएगा, क्योंकि वाकई में आपके पास BTC की डिग्री है। और प्राइमरी में जो टीचर पढ़ा रहे हैं, देखिए मैं किसी भी <clears throat> को ठेस पहुंचाना नहीं चाहता हूं, बट आपको पता है कि जो वन टू फाइव के जो प्राइवेट स्कूल्स जो हैं थोड़े से नीचे स्तर के हैं, उनमें ज़्यादातर जो घरेलू महिलाएँ हैं जिनके पास I think उतना पैसा नहीं है उनके घर में, तो उनको भी वर्क करना पड़ता है अपने हस्बैंड्स के साथ, तो वो कम पैसों में भी पाँच हज़ार छः हज़ार में भी काम कर लेती हैं। तो वहाँ पर क्या होता है फिर आप एज अगर आप मैन हैं या फिर अगर आप एक ऐसी लेडी हैं जो आप कुछ बड़ा करना चाह रहे हैं, वहाँ पर आपका जाके केवल भर्ता बनना है। आप लड़ तो सकते नहीं हो कि भाई मेरे पास BTC की डिग्री है, मैंने भी उतना पैसा खर्चा किया है, बट आपको उसी कंडीशन में रहकर छः सात आठ हज़ार से ऊपर आपको नहीं मिलने वाला। बट अगर आप पास B.Ed की डिग्री है तो आपको पता है कि शुरुआत ही आपकी आठ हज़ार सात हज़ार से होनी है, उससे नीचे तो बात ही नहीं होती आपकी। और अगर आप में कैलिबर है तो बहुत से ऐसे ऐसे स्कूल्स हैं और मैं बहुत से लोगों को जानता हूँ जो B.Ed हैं, प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहे हैं and they are earning the same as us, चालीस चालीस पैंतालीस पैंतालीस हज़ार कमा रहे हैं B.Ed होकर। ये मैं खुद रियलिटी बता रहा हूँ, मैं जानता हूँ, पर्सनली जानता हूँ, इसलिए आपको बोल रहा हूँ। तो B.Ed करना वहाँ पे भी प्रॉफिटेबल है कि अगर हम गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलती तो प्राइवेट पढ़ाने हैं, और प्राइवेट में अगर हमारे पास कैलिबर है, हमारे पास होशियारी है, हम उस लायक हैं, तो प्राइवेट स्कूल वाले भी आपको समझेंगे और आपको एक अच्छा पैकेज प्रोवाइड करा देंगे। फिर वहाँ पर भी आप कहेंगे कि B.Ed ऊपर है। तो ये पांच रीज़न बहुत बड़े हैं जिससे भाई मैं आपको बता दूँ कि जो B.Ed है वो ज़्यादा बेटर है, BTC कम बेटर है। बस एक जगह, बस एक जगह बात फंसती है और वो फंसती है कि वन टू फाइव और सिक्स टू एट वाली बात, वहाँ केवल बात फंस जाती है। लेकिन जो मुझे अब लगता है कि अब B.Ed सिक्स टू एट से वन टू फाइव ही रहने वाला है, वन टू फाइव से हटने वाला नहीं है, क्योंकि कोई भी गवर्नमेंट बेरोज़गारी के मुद्दे को छूना नहीं चाहेगी, उनको उंगली करना नहीं चाहेगी, क्योंकि B.Ed करने वालों का एक बहुत बड़ा कुनबा है, एक बहुत बड़ा गुट है। तो मेरा सजेशन यही रहने वाला है कि अगर आप टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं और आप सोच रहे हैं कि आप BTC करें या B.Ed करें, तो इस सिचुएशन में भी और I think आगे की सिचुएशन में भी जो सबसे सही डिग्री है वो है आपके लिए B.Ed करना। I hope आपको बात समझ में आएगी। अगर आपको लगता है कि मैं कहीं गलत हूँ, आप उसमें तर्क कर सकते हैं, तो आप ज़रूर कमेंट में तर्क करिए और मुझे अगर वो अच्छा लगेगा तो मैं वो अगली वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगा। आप लोग की क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और अपनी प्रॉब्लम्स डालते रहिए, जहाँ तक हो सकेगा आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करता रहूँगा। लास्ट तक वीडियो देखिए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि ये वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। थोड़ी सी अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ तो थोड़ा सा क्रेडिट मुझे भी चाहिए। Thank you, have a nice day.